साथियों, नमस्कार। मैं दीनदयाल रामावत आज एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, इस वीडियो में हम छोटे पाडे पाडी बछड़े बछड़ी के पेट में जो कीड़े पनप जाते हैं उनकी दवा के बारे में आपको बताएँगे, यानी जिसको हम बोलते हैं डिवॉर्मिंग। डिवॉर्मिंग का मतलब जो पेट में कीड़े मारने की हम दवा देते हैं उस विधि को हम डिवॉर्मिंग कहते हैं। तो आज इस वीडियो में छोटे बछड़े बछड़ी पाडे पाडी की डिवॉर्मिंग की हम पूरी चर्चा विस्तार से करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
साथियों, पहले तो हम ये पता कैसे करें कि हमारे गाय भैंस के बछड़ा बछड़ी या पाडा पाडी के पेट में कीड़े पैदा हो गए हैं, तो उनके लिए मैं कुछ आपको लक्षण बता रहा हूँ जिनसे भी आप पता कर सकते हैं कि हमारे पाडे पाडी या बछड़ा बछड़ी को डिवॉर्मिंग यानी petkekide मारने की दवा की आवश्यकता है। पहला लक्षण तो हमें यह दिखेगा कि हम बच्चे को अच्छा दूध पिला रहे हैं, उसके लिए अच्छा दूध छोड़ रहे हैं, उसके बावजूद बच्चा कमज़ोर होता जा रहा है, जिससे हम पता कर सकते हैं कि इसके पेट में कीड़े हो सकते हैं। दूसरा जो लक्षण दिखाता है बच्चा वो यह है कि कभी-कभी बैठे-बैठे ही दांत पीसता है, दांत किटकिटाता है, या फिर कई बार उसके पेट में हल्का दर्द भी होता है जिससे वो पैर पटकता है। कई बार ये दर्द ज़्यादा भी हो जाता है, तो उससे भी हम पता कर सकते हैं कि इसके पेट में कीड़े हैं। कई बार बच्चे मिट्टी या अन्य चीज़ें जैसे रस्सी है, कपड़ा है, प्लास्टिक है, ऐसे खाने लग जाता है, तो वो भी पेट के कीड़ों की वजह से ही खाता है। कई बार हम देखते हैं कि बच्चा एकदम से सुस्त हो जाता है, कान नीचे करके बैठ जाता है, तो उससे हम पता कर सकते हैं कि हमारे जो बच्चा है गाय भैंस का, उसके पेट में कीड़े हो सकते हैं। इसके अलावा कई बार जब कीटाणु ज़्यादा हो जाते हैं, कीड़े ज़्यादा हो जाते हैं, तो बच्चों को दस्त भी होती है, तो कई बार कब्ज भी हो जाती है, तो कभी-कभी हम देखते हैं कि उसको आफरा आ जाता है। तो ये सब लक्षण हमें दिखाई दें तो हमें समझ जाना चाहिए कि उसके पेट में कीड़े हैं। साथियों, कई बार क्या होता है कि हम पशु को दूर से देखते हैं तो उसका पेट हमें लटका हुआ नज़र आता है। तो अगर बच्चे का पेट अगर लटका हुआ है तो भी आप समझ सकते हैं कि उसके पेट में कीड़े हैं। और जब पेट में कीड़े रहेंगे तो बच्चे की चमड़ी जो है वो रुकी सूखी रहेगी, उसमें चमक नहीं रहेगी और बच्चा बार-बार जीभ निकालता रहता है। तो इन सब लक्षणों से हम पता कर सकते हैं कि हमारा जो गाय भैंस का पाडा पाडी बछड़ा बछड़ी है उसके पेट के कीड़े पैदा हो गए हैं और हमें जल्द से जल्द इसकी डीवॉर्मिंग यानी petkekide मारने की दवा देनी चाहिए।
साथियों, आज मैं एक रोचक बात आपको बताने जा रहा हूं। होता क्या है कि अगर किसी बछड़े बछड़ी की मां के यानी जब वो गर्भवती होती है, उसके पेट में अगर कीड़े हैं तो उनके लार्वा या कीटाणु वो बच्चे के भी पेट में आ जाएँगे। यानी कि बच्चे को ये जो कीड़े हैं वो जन्म से ही उनकी मां से भी मिल सकते हैं। तो आप ये मत सोचिए कि अभी छोटा बच्चा है, इतनी जल्दी इसके कीड़े कैसे पनप जाएँगे, क्योंकि कीड़े जो है वो बच्चों की मां से भी बच्चों में आ सकते हैं। इसका मतलब यह है कि हमें जन्म के 15 दिन के अंदर अंदर ही पहली डिवर्मिंग की खुराक उसको देनी पड़ेगी। यानी पेट में कीड़े मारने की जो दवा है वो 15 दिन में ही हमें बच्चे को देनी पड़ेगी। अब 15 दिन का बच्चा है तो हम एलोपैथिक वगैरह कोई दवाई दें तो उसको नुकसानदायक हो सकती है। तो इसके लिए मैं आपको एक देसी फॉर्मूला बता रहा हूं जिससे एकदम से बच्चा स्वस्थ भी रहेगा और इस उम्र में उसके लिए उपयुक्त भी रहेगी। बच्चे की पहली जो डिवॉर्मिंग है वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है और उसके लिए हमें नीम की पत्तियों का, अजवाइन का और गुड़ का मिश्रण हमें लेना पड़ेगा। तो वो किस हिसाब से तैयार करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। साथियों, थोड़ा सा गुड़ की एक छोटी सी डली ले 8-10 ग्राम की, और हमें लगभग 10 ग्राम के आसपास ही अजवाइन लेनी है और 8-10 नीम के पत्ते लेने, और उन नीम के पत्तों को अच्छी तरह से पत्थर पर रगड़ करके और अजवाइन को भी हम कूट लेंगे, गुड़ को भी कूट लेंगे और सभी को एक गिलास पानी के अंदर बढ़िया उकालेंगे। और उकालने के बाद, अच्छा गर्म करने के बाद उस काढ़े को हम ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद छान करके हमारे छोटे बच्चा जो है उसको पिला दें। और पिलाते समय भी साथियों ध्यान रखें कि जीभ को आप खुला छोड़ दें और एक छोटे मुंह की जो बोतल होती है उससे उसको पिलाएं, ताकि किसी भी प्रकार की ड्रेंचिंग वगैरह की कोई समस्या नहीं रहेगी। साथियों, बच्चा जब तक तीन महीने का नहीं हो जाता तब तक हमें हर पंद्रह दिन से उसकी डिवॉर्मिंग करनी है। और याद रहे, जो पहली डिवॉर्मिंग अभी जो मैंने आपको बताई है अजवाइन वाली, वही करनी है। उसके बाद हम डिवॉर्मिंग का यानी petkekide मारने की दवा का थोड़ा सा तरीका हम बदल भी सकते हैं अगर बदलना चाहें तो। अदरवाइज तीन महीने तक अजवाइन की डिवॉर्मिंग उसके लिए पर्याप्त है। अगर तरीका बदलें तो उसमें हमें क्या करना है, गुड़ और नीम के पत्ते तो वैसे ही लेने हैं, वैसे ही उनको पत्थर पर रगड़ करके और उनका काढ़ा बनाना है, एक गिलास पानी को भगोने में उकाल करके। लेकिन उसके साथ जो अलग-अलग तीन तरीके हैं वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जो दूसरी डिवॉर्मिंग हम तीस दिन से यानी एक महीने से कर रहे हैं, उसमें हम अजवाइन की जगह सरसों का तेल भी ले सकते हैं, जो 50 से 100 एम एल के बीच लिया जा सकता है। दूसरी जो चीज है वो है लहसुन। लहसुन के जो पोती होती है उसमें से हम कली निकाल लेंगे, तीन या चार कली पर्याप्त है, वो भी हम नीम की पत्तियों और गुड़ के साथ मिला करके दे सकते हैं। इसके अलावा जो चौथा फॉर्मूला है लौंग का, लौंग भी हमारे घर में आसानी से उपलब्ध हो जाता है, तो लौंग की भी हम चार पांच ये टुकड़े ले लेंगे और उनको अच्छी तरह से जो हम गुड़ और पत्ते पीस रहे हैं, उन्हीं के साथ अच्छी तरह से पीस करके और फिर उस पानी को हम उकाल करके और ठंडा करके छान के दे सकते हैं। तीन महीने तक लगातार हर पंद्रह दिन से हम ये डिवर्मिंग करेंगे और उसके बाद तीन महीने के बाद जब बच्चा बड़ा हो जाता है, उसको हम डिवर्मिंग तो करवाएंगे ही, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा तरीका हम बदल सकते हैं और उन तरीकों में काला जीरी भी ऐड कर सकते हैं। आप सरसों का तेल तो दे ही रहे हैं, उसके साथ साथ आप हींग भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन तीन महीने बाद जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसको हम हर तीन महीने से ही डिवर्मिंग करवाएं तो वो उपयुक्त रहेगा। साथियों, समय पे अगर हमारे बछड़े बछड़ियों की डिवॉर्मिंग होगी, पेट में कीड़े मारने की दवा हम दे देंगे तो वो वजन में भी बहुत अच्छे रहेंगे, एकदम से फुर्तीले रहेंगे, उनकी चमड़ी में चमक रहेगी। और जब हमारी बछड़ी है या पाडी है तो वो बहुत जल्दी जब ज्ञापन होने के लायक बनेगी तो बहुत ही जल्दी वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, ज्ञापन हो जाएगी, जिससे हमें आगे बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। इसके अलावा साथियों, जब बछड़ा बछड़ी निरोगी रहेंगे डिवर्मिंग करने से तो उनमें किसी भी प्रकार के जैसे छोटी मोटी बीमारियां हैं, जैसे दस्त है, कब्ज है या आफरा है, ऐसी कोई बीमारियां आएंगी नहीं, छोटा मोटा इन्फेक्शन जल्दी से उनको नहीं होगा। तो ये सब बातें तभी संभव होगी जब हम उसको समय पे डिवर्मिंग देंगे। साथियों, गाय भैंस के बच्चों की जो डिवर्मिंग हमने आपको बताई है, आशा है आप सभी को पसंद आई हो और आप सभी अपने जो गाय भैंस के बच्चे हैं, पाडे पाडी, बछड़े बछड़ी, उनको आप ये जरूर देंगे और उनको निरोगी बनाएंगे। याद रहे साथियों, यही बछड़ी और पाडी आगे जाकर के एक भैंस का रूप लेगी और हमें अच्छा लाभदायक जो व्यवसाय है, पशुपालन व्यवसाय, उसको लाभदायक बनाने में मदद करेगी। तो साथियों, आज इस वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा। आगे हर वीडियो में हम पशुओं की एक एक समस्याओं के समाधान को लेके आते रहेंगे, तो इसी प्रकार से सहयोग हमें बनाए रखें। हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें। धन्यवाद।